दोस्तों नमस्कार स्वागत करता हूं आपका ही चैनल टेक्निकल ब्लॉग में अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना अगर कोई भी अपडेट आती है तो मैं सबसे पहले आपको अपडेट कर देता हूं यहां पर राजस्थान नगर विभाग की तरफ से वेकंसी है और र इंजीनियर की राजस्थान आवासन मंडल में परियोजना अभियंता कनिश्क पद पुना स्रिजित किये जाने के संबंध में तो यहां पर चलिए मैं बात करता हूं एक तरफ से कि किसमें कितने वेकंसी आने वाली है तो महोदय उप्रोक्त विषय अंतरगत संदरवित पत परियोजना अभियंता वरिष्ठ के विद्दूत यानि इलेक्रिकल के 11 पदोंध में कमाम वने मत कर परियोज能ा कनिश्क के पद स्विजित के जाने के सुखिर्टी अदादर प्रदान की जाती है यानि शुकृति मिल चुकी है कितने पदों के लिए 111 इसमें और उसके बाद 111 आप आयड़ करेंगे तो 1256 इलगभग 162 पदों के लिए यह विभाग की आइडी संख्या इतने यह आइडी नंबर है इनका उसके बाद 26 का रिजल्ट कब आने वाला है क्योंकि सुनने में आ रहा है कि हम डिप्लोमा का जो सिविल डिप्लोमा अभी नहीं आया है इन लोगों का रिजल्ट लगभग एक ख़ते के अंदर आपको पता चल जाएगा मतलब यह नहीं कि आ जाएगा लेकिन एक आपको जनकारी हो जाएग क्योंकि अभी तक इसके बारे में कोई निर्ण नहीं लिया गया है अभी कोई इस्टक भी नहीं है तो मेद है कि यह जो इक्जाम है कि bets उलाए के एक्जाम होने के संभान है और एक वी नहीं पता चल जाएगा एक हप्ते के एक्जाम जो डिग्री का जो कैंसिल हुआ था सिविल का वह अखिर एक्जाम कब होगा और यहां पर आप देख रहे हैं 165 पास में यह डिपार्टमेंट भरती भी सुनाई दे रही है तो आई होप जल्द ही इसमें भी वेकंसी आने वाली है तो यहां पर आप देखेंगे कई काई सारी इसपार्टमेंट में बेकंसी मतलब आ रही है आने वाली है और आपने देखा है कि राज़त्थान सीटी का इक्जाम भी मतलब होने वाला है इसका भी आमल्लाव अनलाइन वगारा सुरू होगा तो यहां पर काभी सारी चीजे इस्टार्ट हो चुकी हैं और इसक सारी चीजे मतलब स्टार्ट हो जाएं कि अभी दिक्कते हैं कोविट की कई जगां पे और यहां पर एक डेल्टा प्लस वारियंट एक बहुत ही खतरनाक है यह बढ़ रहा है बहुत तेजी से कही राजयों में राजस्थान में भी केस मिले हैं तो उमीद यह है कि सरकार इस प सब अभी इंतजार कर रहे हैं ऐसा नहों कि जल्दबाजी में कुछ हो जाए एक्जाम जैसे ही घोचित करने के बाद ऐसा हो कि बाद में फिर उसे कैंसिल करना पड़े तो इसलिए यह लोग इंतजार भी कर सकते हैं और एटलिस्ट तो 15 जुलाई के पहले तो कुछ भी सुनने में आ रहा है कि चार जुलाई को यूपी पीशल एक्जाम उत्तर प्रदेश पावर कार्परशन लिम्टेड की तरफ से यह एक्जाम होने वाला है उम्मीद है कि एक्जाम टेकनिकल का पहला एक्जाम होगा यूपी में जो की स्टार्ट होगा और और कई सारे अगर कोई अपडेट आती है तो मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूगा तो बने रहना हमारे साथ ओके थैंक्यू